अस्सलाम वालेकुम। तो टॉपिक का नाम है ascomycota, फंजाई का दूसरा ग्रुप है। पहला हमने पढ़ा था जाइगोमाइकोटा, अब आ रहा है ascomycota. बेसिकली जो ascomycota है ये लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ फंजाई है, मतलब सबसे बड़ा ग्रुप है। तो फंजाई का सबसे बड़ा group, largest group of fungi अगर किसी को कहा जाता है तो बेटा उसका नाम है ascomycota. जो टोटल स्पीशीज है इस ग्रुप के अंदर, टोटल स्पीशीज फंजाई की जो कि सबसे ज्यादा इस ग्रुप के अंदर मौजूद है, और वो है सिक्सटी थाउजेंड, साठ हजार स्पीशीज अगर किसी ग्रुप के अंदर नजर आती है तो बड़ा उसका नाम क्या है, ascomycota. अब साठ परसेंट, साठ हजार जो स्पीशीज हैं इनमें से फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट आपको नजर आती है present in the form of lichens. तो लाइकन्स की तरह, लाइकन्स की फॉर्म में आपको फिफ्टी परसेंट नजर आती है। मतलब कि आपने पीछे पढ़ चुके ना माइकोराइजी, लाइकन्स, तो लाइकन्स क्या था, फंजाई और अल्जी का आपस में जो रिलेशन होता है उसका नाम है लाइकन्स। तो टोटल जो इसमें टोटल जो स्पीशीज हैं उनमें साठ में से पचास परसेंट आपको सारे के सारे लाइकन्स की शक्ल में नजर आते हैं। मतलब सम जो कुछ हैं, जो कि कुछ प्रेजेंट होती है in the form of mycorrhizae. तो कुछ माइकोराइजी की फॉर्म में आपको नजर आती है। माइकोराइजी क्या था, फंजाई का और साथ ही साथ वास्कुलर प्लांट का आपस में relation, they are called mycorrhizae. तो माइकोराइजी में कुछ नजर आती हैं और कुछ लाइकन्स की फॉर्मेट में नजर आती हैं, जिसका नाम है ascomycota. अब ascomycota में जितनी भी फंजाई है ये एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, और ये जिस मेथड से करते हैं बड़ा उसका नाम है गुनीडिया। मतलब कि गुनीडिया के जरिए से, गुनीडिया के जरिए से अपनी नस्ल को बढ़ाने वाले, उसका नाम है ascomycota. और इसी तरह ascomycota के जितने भी मेंबर हैं ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस भी करते हैं, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं। और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो बेटा करते हैं, इनके अंदर स्पोर बनता है, उसका नाम है एस्कोस्पोर। तो एस्कोस्पोर्स के जरिए से सेक्सुअली रिप्रोडक्शन करते हैं और एसेक्सुअली गुनीडिया के जरिए करते हैं। अब जो ascomycota है इसके पास जो हाइफी है, इसके पास जो हाइफी होती है बड़ा उसका नाम है दे हैव सप्टेट हाइफी। तो सप्टेट हाइफी रखने वाले अगर आपके पास कोई ग्रुप है तो बड़ा उसका नाम क्या है, कॉल्ड ascomycota. सप्टेट हाइफी की पहचान क्या थी, ये थी हाइफी, और इस हाइफी के अंदर आपको क्रॉस वॉल नजर आती है। तो जिसके अंदर क्रॉस वॉल होती है वो सप्टेट हाइफी है। तो ascomycota में जितनी भी फंजाई है उनके पास जो हाइफी है वो सप्टेट हाइफी होती है। अब जो ascomycota है इसका जो पूरा life cycle है इसको हम दो में डिवाइड करते हैं, दो पार्ट्स में। एक पार्ट है अर्ली फेज, जो कि पहले वाला फेज होता है, अर्ली फेज होता है जब ये ग्रो करना स्टार्ट करती है, और बाद में जब ये मैच्योर हो जाती है उस वक्त हम इसको कहते हैं लेटर फेज, हम इसको लेटर फेज कहते हैं। जो अर्ली फेज होता है, सबसे पहले आपने याद रखना है ये इमैच्योर फेज है, अब ये मैच्योर नहीं हुई, इमैच्योर फेज है। और जब ये बड़ी हो जाती है, ग्रो कर जाती है, उस वक्त इसको कहते हैं किस फेज में है, मैच्योर फेज के अंदर मौजूद है, मैच्योर फेज में मौजूद है। जो अर्ली फेज है ये शॉर्ट फेज होता है, ये इसका शॉर्ट फेज है। और जो लेटर फेज है ये इसका लेंथी फेज होता है, लेंथी फेज होता है, लेंथी फेज। और याद रखना अर्ली फेज के अंदर इसके पास जो हाइफी होती है वो मोनोकैरियोटिक हाइफी होती है, मोनोकैरियोटिक हाइफी होती है, मोनोकैरियोटिक हाइफी, ठीक है, इसके पास मोनोकैरियोटिक हाइफी है। और जहां पे लेटर फेज के अंदर इसके पास डाइकैरियोटिक हाइफी होती है, डाइकैरियोटिक हाइफी आपको यहां पे नजर आती है। अब मोनोकैरियोटिक हाइफी का मतलब क्या है, ये देख सकते हैं, ये है हाइफी, ये है हाइफी, और ये देख सकते हैं क्रॉस वॉल है तो सेप्टेट हाइफी है। अगर हर सेल के पास एक एक न्यूक्लियस है तो मोनोकैरियोटिक है, अगर हर सेल के पास दो दो न्यूक्लियस है तो डाइकैरियोटिक है। ये आपको लेटर फेज में नजर आती है और ये आपको अर्ली फेज में नजर आती है। पॉइंट क्लियर हो गया। अब जो लेटर फेज है, लेटर फेज अगर यहां पे देखा जाए तो लेटर फेज के अंदर फॉर्मेशन होती है फ्रूटिंग बॉडी की, फॉर्मेशन होती है फ्रूटिंग बॉडी की। तो फ्रूटिंग बॉडी की अगर आपको फॉर्मेशन नजर आती है वो लेटर फेज के अंदर है, और जहां पे no formation of fruiting body है वो अर्ली फेज के अंदर है। तो ये मेन डिफरेंस है जो मैंने बताया अर्ली फेज और लेटर फेज के अंदर, और जिसका नाम है Ascomycota. और मैंने इसकी फ्रूटिंग बॉडी को खींचना है और फ्रूटिंग बॉडी से मैंने पूरा टॉपिक को एक्सप्लेन कर देना है। अब जैसे कि मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल अगर देखा जाए, फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल इसकी जो फ्रूटिंग बॉडी उसका नाम क्या है, बड़ा उसका नाम है एस्कोकार्प, एस्कोकार्प कहते हैं।
उसको हम एस्कोकार्प कहते हैं। जैसे कि लफ्ज है एस्को, तो बड़ा आपको पहले बताता चलूं, जो एस्को है, एस्को का लफ्जी मतलब है अस्कस। बड़ा अस्कस कहते हैं सैक को, सैक कहते हैं पैकेट को। तो एस्को का मतलब अस्कस, अस्कस से लफ्ज निकला जिसका नाम क्या है, सैक। और इसी वजह से इस फंजाई को हम सैक फंजाई भी कहते हैं, सैक फंजाई, ठीक है, इसको हम सैक फंजाई भी कहते हैं। और दूसरा वर्ड है कार्प, और कार्प का मतलब होता है फ्रूट, उसका नाम क्या है, दे आर कॉल्ड फ्रूट। अब यहां पे इसकी डेफिनेशन लिखता हूं एस्कोकार्पी। यहां पे देखा जाए formation of, formation of macroscopic, देखो भाई बड़ा होता है तो macro, macroscopic fruiting body, macroscopic fruiting body किसके अंदर बनी है, विद इन Ascomycota. तो Ascomycota के अंदर आपको नजर आती है fruiting body, they are called, हम इसको नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड, इसको हम नाम देंगे और इस फ्रूटी बॉडी को नाम देते हैं दे आर कॉल्ड एस्कोकार्प। ये एस्कोकार्प कहलाती है, ये आपने याद रखना, they are called ascocarp, they are ascocarp. मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल ये है फ्रूटिंग बॉडी, ये है फ्रूटिंग बॉडी, ये आपने याद रखना है, ये है फ्रूटिंग बॉडी जो कि Ascomycota के अंदर बनती है। और इसी के अंदर ये पैकेट मौजूद होता है और इसको कहते हैं सैक, इसको कहते हैं दे आर कॉल्ड सैक, जिसके अंदर, जिसके अंदर एस्कोस्पोर बनेंगे ना, एस्कोस्पोर इसके अंदर बनेंगे, ये है सैक। तो जो बाहर वाला स्ट्रक्चर है इसको कहते हैं दे आर कॉल्ड एस्कोकार्प। एस्कोकार्प क्या था, फ्रूटिंग बॉडी। और जो इसके अंदर पैकेट मौजूद है इसको कहते हैं एस्कस, दे आर कॉल्ड एस्कस। तो एस्कस क्या था, sac like structure, sac like structure, भाई मैं बोल रहा हूं फिर मैं दोबारा बोल रहा हूं, सैक लाइक स्ट्रक्चर, पैकेट की तरह वाला structure, sac like structure within the, किसके अंदर, विद इन द एस्कोकार्प। तो एस्कोकार्प के अंदर जो सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है बड़ा, उसको नाम देते हैं दे आर कॉल्ड अस्कस। उसको क्या नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड अस्कस। उसको क्या नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड अस्कस। इसके अंदर आपको नजर आते हैं दो न्यूक्लियस, ये दो न्यूक्लियस हैं, एक न्यूक्लियस और ये दूसरा न्यूक्लियस है। एक को मैंने साइन दे दिया पॉजिटिव का और एक को मैंने साइन दे दिया नेगेटिव का। ये दो न्यूक्लियस आपको नजर आते हैं अस्कस के अंदर। अब होता क्या है, जो कि मैंने लाजमी तौर पे आपको बताना होगा क्या, अब आगे जाके मैं प्रोसेस बताने लगा, आगे जाके होगा क्या।
जैसे मिसाल के तौर पर मैंने बताया कि ये है फ्रूटिंग बॉडी एस्कोकार्प, ये था इसके अंदर पैकेट जिसका नाम था अस्कस, और इसके अंदर आपको दो न्यूक्लियस नजर आ रहे हैं, एक ये आ गया पॉजिटिव वाला और ये आ गया एक नेगेटिव वाला। ये दो इसके अंदर न्यूक्लियस मौजूद है, एक को मैंने नाम पॉजिटिव दे दिया, एक को मैंने नेगेटिव दे दिया, ठीक है। अब ये दोनों न्यूक्लियस आपस में मिलते हैं, दोनों न्यूक्लियस आपस में मिलेंगे, आपस में फ्यूज होंगे। ये देखें, ये आ गया एस्कोकार्प, ये आ गया अस्कस पैकेट, और ये दो न्यूक्लियस आपस में मिल गए हैं। अब ये जो न्यूक्लियस है, अब ये न्यूक्लियस क्या हो चुकी है, डिप्लॉइड न्यूक्लियस, ये डिप्लॉइड न्यूक्लियस हो चुके हैं, ठीक है। अब ये जो डिप्लॉइड न्यूक्लियस है ये आगे जाके मियोसिस करते हैं। तो मियोसिस की शर्त है एक सेल से चार सेल बनते हैं, एक सेल से चार बनते हैं। कितने बनते हैं? एक से चार बनते हैं। ये देखिएगा जरा, ये एस्कोकार्प फ्रूटिंग बॉडी, ये आ गया, इसके अंदर क्या आंसर, अस्कस पैकेट आ गया, और पैकेट के अंदर मियोसिस करने पे कितने बन जाएंगे, एक दो तीन चार, कितने बन गए यहां पर, चार बन गए, ठीक है, ये चार बन चुके हैं। अब इसी तरह ये आगे जाके माइटोसिस करते हैं, पहले मियोसिस की और फिर जाके माइटोसिस करते हैं। तो माइटोसिस में क्या होगा, जो चार हैं वो आगे जाके डिवाइड होंगे तो एक से दो बनते हैं, इसके अंदर एक से दो, तो चार डिवाइड होंगे तो कितने बन गए, चार से आठ बन जाएंगे। कितने बन जाएंगे, आठ बन जाएंगे। तो वही structure same to same ascocarp, उसके अंदर क्या आ गया, ये सैक आ गया, और अब इसके अंदर जो न्यूक्लियस की तादाद है वो कितनी, आठ है, एक दो तीन चार पांच छह सात और ये आठ, ये मैं ऐसे बना दिया, ठीक है, ये आठ बन गए। अब ये जो आठ न्यूक्लियस हैं, इन न्यूक्लियस को कहते हैं एस्कोस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स कहते हैं, एस्कोस्पोर्स। जो सारे के सारे कितने बेटा, आपने याद रखना है, सारे के सारे क्या है, ये हैप्लॉइड है, और ये आपने कभी नहीं भूलना। ये सारे के सारे कितने होते हैं बेटा, आठ बनते हैं, ये याद रखना, आठ बनते हैं, आठ बनते हैं, आठ बनते हैं। तो एस्कोस्पोर की सबसे बड़ी पहचान, तो एस्कोस्पोर अगर देखा जाए, the haploid spores, the haploid spores विच आर प्रोड्यूस्ड, जो कि बनाए मैंने, कैसे बनाए हैं? Which are produce by meiosis. कैसे बनाए? मियोसिस के जरिए से बनाए। कहां पे बनाए? विद in the, एक चीज के अंदर, विद in the किसके अंदर बनाए हैं? और उसका नाम है अस्कस के अंदर बनाए हैं। तो अस्कस के अंदर जो कि ये पैकेट है ना, पैकेट, पैकेट के अंदर जो स्पोर बने हैं उसका नाम है अस्कोस्पोर्स। तो अस्कोस्पोर्स जो है वो बनते हैं किसके अंदर बेटा? सैक के अंदर बनते हैं। और ये आपने कभी नहीं भूलना, आठ स्पोर्स बनते हैं और सारे सारे क्या होते हैं? हैप्लॉइड। एक छोटा सा मेंबर है जिसके बारे में मैंने बताना है और इसी की एग्जाम्पल है और उसका नाम है यीस्ट। क्या नाम है इसका? यीस्ट है। अब बेटा जो यीस्ट है ना, यीस्ट, इसके बारे में सबसे पहले आपने याद रखना है, ये बेटा यूनिसेलुलर, ये यूनिसेलुलर होती है, यूनिसेलुलर माइक्रोस्कोपिक फंजाई है, यूनिसेलुलर माइक्रोस्कोपिक फंजाई होती है, ठीक है। इसके बारे में पहले तो आपने ये चीज को याद रखना है। दूसरी मेन बात, जो यीस्ट है ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है, सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है, और वो आपको पीछे मैं बता भी चुका हूं, और उसका नाम है एस्कोस्पोर्स। और इसी के अंदर दूसरे जो स्पोर्स हैं वो उसके जरिए भी कर सकते हैं, उसका नाम बेसिडियोस्पोर्स है। अब बेसिडियोस्पोर इस ग्रुप का कोई करेक्टर नहीं है, ये अगला मेरा टॉपिक है बेसिडियोमाइकोटा, उसके अंदर बनते हैं। तो ये बेसिडियोस्पोर क्यों बनाती है? क्योंकि यीस्ट एक ऐसा ग्रुप है जो रिजेंबल करता है दूसरे ग्रुप से भी, ये जाइगोमाइकोटा से भी रिजेंबल करता है, जाइगोमाइकोटा से भी करता है, बेसिडियोमाइकोटा से भी करता है, और बेसिडियोमाइकोटा के साथ साथ ये ड्यूटीरोमाइकोटा से भी करता है, ठीक है, ये दूसरों के साथ भी करता है। मगर ये याद रखना, यीस्ट को हमने इस ग्रुप में क्यों रखा हुआ है कि ये मोर रिजेंबल करता है, ज्यादा रिजेंबल करता है, मोर रिजेंबल विथ Ascomycota. तो Ascomycota से ज्यादा रिजेंबल करता है जा, जो कि दूसरे ग्रुपों के लिहाज से, इसलिए हम यीस्ट को Ascomycota के अंदर पढ़ते हैं। जो यीस्ट है अगर देखा जाए तो ये एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस, पीछे आपको पता ना मैंने ग्रुप में लिखा था गोनिडिया, यहां पे ये याद रखना है, यीस्ट सिर्फ खाली yeast, yeast asexually reproduce by budding, ये बडिंग के जरिए से अपनी नस्ल को बढ़ाता है। तो बडिंग के जरिए से अपनी नस्ल को बढ़ाने वाला उसका नाम क्या है? यीस्ट है। बडिंग सिंपल मेथड है, मिसाल के तौर पे ये यीस्ट है, इसके अंदर ये एक न्यूक्लियस है। ये क्या करता है, सबसे पहले अपनी बॉडी के ऊपर एक एसिमेट्रिकल बेतरतीबी, मतलब कि इसकी शेप नहीं होती ना, एसिमेट्रिकल आउटग्रोथ बनाता है जिसको बड का नाम दिया जाता है। फिर अपने न्यूक्लियस को डुप्लीकेट करता है और डुप्लीकेट करने के बाद एक न्यूक्लियस से दो बन जाते हैं और एक न्यूक्लियस दाखिल कर देता है इस बड के अंदर। With the passage of time ये अपनी बड को काट देता है, तोड़ देता है। तोड़ने से जब नीचे वो फॉल करती है तो फॉल करने से वो जो बड है, बड वो अगेन ग्रो करती है और अगेन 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 वो एक मुकम्मल बॉडी बना देती है। इस प्रोसेस को कहते हैं दे आर कॉल्ड बडिंग का प्रोसेस है, दे आर कॉल्ड बडिंग का प्रोसेस है। अब जो यीस्ट है ना, यीस्ट, इसकी इंपॉर्टेंस बहुत है और इसकी इंपॉर्टेंस को कहते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। सबसे ज्यादा ये हमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देती है शराब बनाने के लिए, एथेनॉल बनाने के लिए। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसकी सबसे ज्यादा है। इसका क्या काम होता है, ये फर्मेंटेशन में इस्तेमाल होती है, ये फर्मेंट करती है, फर्मेंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट की फर्मेंटेशन की जाती है इसे, और इसे बनाया जाता है एथेनॉल, शराब को बनाया जाता है। और एथेनॉल के साथ साथ एक और भी चीज बनती है और उसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड और एथेनॉल की फॉर्मेशन के लिए हम इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे ज्यादा यीस्ट को इस्तेमाल करते हैं। और वो कौन सी यीस्ट है जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होती है, क्योंकि यीस्ट तो ग्रुप का नाम है, तो वो यीस्ट का नाम है स्कैरोमाइसिस सेरिविसाई। स्कैरोमाइसिस सेरिविसियाई। तो ये है सबसे ज्यादा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में यूज होने वाली यीस्ट का मेंबर, जिसका नाम स्कैरोमाइसिस सेरिविसाई है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज।